हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे। So good morning to all of you. और अभी वो सुबह के बज रहे हैं नौ और मेरे चेहरे पे कितना बज रहा है आप देख सकते हैं। जो भी न्यू मॉम्स बनी हैं वो समझ सकती हैं कि कितना ज़्यादा वीकनेस हो जाती है। It's going to be a twenty fourth day today and now I feel something better. कुछ मुझे अब ठीक लग रहा था तो मैंने सोचा काफ़ी लॉन्ग टाइम हो चुका है। लास्ट वीडियो मेरा जब यूट्यूब पे अपलोड हुआ था, I think it it has become more than one month and it was fifteenth और सिक्सटीन्थ जनवरी। तो मैंने आज वीडियो बनाने के लिए सोचा कि आज से वीडियो बनाती हूँ। तो अभी आ, मुझे कुछ ठीक लग रहा है और इस दौरान मैंने इतना ज़्यादा Postpartum Depression फेस किया। जो भी न्यू मॉम्स बनी होंगी they can well understand my feelings कि इतना ज़्यादा हेल्थ इश्यूज़ हो जाते हैं, इतनी वीकनेस हो जाती है कि आप आ, मतलब कुछ भी करने का मन नहीं करता है और इतना ज़्यादा इरिटेशन मतलब होने लगता है हर चीज़ से और आप छोटी छोटी बातों पे रोने लग जाते हो और आपकी फीलिंग कोई नहीं समझ सकता है। और इवन जो फिज़िकली जो फ़िज़िकल लॉस होता है वो तो समय के साथ हील हो जाता है। आई I mean mean, मतलब जो फिज़िकली आप वीक हो जाते हैं तो वो तो समय के साथ वो सारे घाव, सारा पेन और वो सारा आ, मतलब वीकनेस दूर हो जाती है और आप फिर से वन मंथ में, वन एंड हाफ मंथ में आप फिर से एनर्जेटिक फील करने लगते हो, ठीक हो जाते हो। बट जो मेंटल टेंशन आपको मिलती है उसका कोई दवा नहीं, उसको कोई दवा नहीं भर सकती। वो जो जख्म आपको मिलते हैं उसको समय भी नहीं हील कर सकता, वो तो बस लाइफ टाइम के लिए आपके पास रह जाते हैं। And it was always remain painful whenever you think about, but let's go, don't think about anything. और uh, बस यही कहना चाहूँगी कि जो भी न्यू मॉम्स हैं आप खुश खुश होइए and you have your bundle of joy is in your hand. और uh, मैं मैं भी बहुत खुश हूँ और now I have two kids और मेरा बंडल ऑफ जॉय मेरे <laughs> गोदी में है। तो gender doesn't matter but I think you should have two kids. हर किसी को दो बच्चे होने चाहिए। जेंडर डजेंट मैटर, कोई भी जेंडर हो, नो प्रॉब्लम एट ऑल, और कोई इशू या कोई मैटर नहीं करता है, कोई भी जेंडर हो। और जब आप अपने बेबी को देखते हो तो आप वैसे भी सारी चीज़ें मतलब थोड़े समय के लिए ट्वेल्व टू फिफ्टीन डेज़ आपको बहुत ज़्यादा मतलब Postpartum Depression को आप फेस करते हो, specially when you are alone at home. जब आप अकेले होते हो घर पर तब वो मॉम्स ज़्यादा इस चीज़ को फेस करती हैं जो एकदम एलोन होती हैं, सिंगल होती हैं घर पर, उनके साथ कोई भी नहीं है, तो वो लोग ज़्यादा Postpartum Depression का शिकार हो जाती हैं क्योंकि उनको कोई भी फिज़िकली मेंटली सपोर्ट नहीं होता है, उनको अकेले ही करना होता है सारी चीज़ें। और जैसा कि आप मेरे प्रीवियस व्लॉग्स में देखते थे कि मैं, मेरा बेटा देव, इस समय देव स्कूल गया हुआ है और मेरा छोटा बेबी इस समय सो रहे हैं। तो हाँ तो मैं कहती प्रीवियस व्लॉग्स में आप देखते थे कि स्पेशली मैं और मेरा बेटा देव ही दिखता था, क्यों, और हस्बैंड मोस्टली जॉब पर होते हैं। तो इस समय भी हम लोग, इस समय तो मैं एकदम अकेले हूँ घर पे, मैं हूँ और मेरा न्यू new born baby है। तो but I am so happy and because my bundle of joy is in my lap. तो जब भी आप देखते हो उसको तो आप सारी चीज़ें भूल जाते हो। और आफ्टर डिलीवरी इतना ज़्यादा वीकनेस हो जाती है कि मुझे तो फाइव सिक्स डेज़ तक तो मैं आ, मतलब मुझे सही से मैं देख भी नहीं पा रही थी। मुझे तो इवन मैं मोबाइल बस उठाती थी, एक सेकंड भी देखती थी तो मेरी आँखें से ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाती थी, धुंधला धुंधला सा दिखने लगता था। इतना ज़्यादा वीकनेस इस बार मुझे हुई, इतना वीकनेस मैंने फेस किया कि एटलीस्ट फोर्टीन डेज़ तो मैं I I was unable to sit properly due to episiotomy stitches, मैं बैठ नहीं पा रही थी प्रॉपर। एंड मोबाइल तो मैंने छुआ ही नहीं है थर्टीन फोर्टीन डेज़ तक, जो भी मतलब कॉल करने के लिए देख ले कर लेती थी, बट ये नहीं कि मैंने मैसेजेस चेक किए या मैंने व्हाट्सएप पढ़ा या, या गूगल किया, कुछ भी नहीं, नथिंग, क्योंकि मेरी आँखें ब्लिंक करने लगती थी, मैं एकदम भी, और इमीडिएटली हेडेक स्टार्ट हो जाता था। तो जो भी न्यू मॉम्स हैं, अगर उनको नहीं भी इश्यूज़ हैं, नहीं भी प्रॉब्लम्स है, but I would like to suggest you all कि स्टार्टिंग डेज़ में बिल्कुल भी मोबाइल ना देखें या आप टाइम पास के लिए वट एवर, क्योंकि उस समय आप इतना वीक होते हो, सकता है आपको वीकनेस ना पता चल रही हो, आप मेडिसिन्स ले रहे हो, कुछ भी हो सकता है, आपको ना पता चल रहा हो, बट आपकी आँखों पे बैड इफेक्ट जाता है, आपकी आँखें वीक होती हैं, सब पूरी बॉडी ही वीक होती है, तो आपकी जो आई साइट है वो वीक हो सकती है। तो इसके बाद इवन मतलब इतना ज़्यादा पेन था मेरे स्टिचेस में, इतनी कि मैं बच्चे बैठ के मैं फीड भी नहीं करा पा रही थी, मैं मुझे खड़े होकर बच्चे को फीड देना पड़ रहा था। तो ये सारी चीज़ें थी, but now I am I am okay, I feel better. तो इस वीडियो में इतना ही, और फिर अगले वीडियो में आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूँगी, कुछ मेडिसिन्स की मैंने कौन-कौन से टॉनिक्स या मेडिसिन्स स्टार्ट की जिसकी वजह से मैंने बहुत जल्दी ही मतलब फिट या फाइन मैं महसूस करने लगी हूँ। सो अगर इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो please give the big thumb of like, and uh, if you are visiting my channel first time, don't forget to subscribe it and uh, please press the bell icon also. We'll meet you again with next video. Till then, bye bye guys.